आज का हमारो टॉपिक है कूंप्स टेस्ट कूंप्स जानने से पहले अपने को थोडी चीज़ जानने पड़ेगी यह थीकि ब्लेड ब्लेड के अंदर आर्बीस होती है इसके ओपर कुछ एंटीजन होता है नॉर्मल केस में तुछ है यह आर्बीस है यह ऑसकते और यह और ए अब क्या कुछ कंडिशन हो जाए जैसे immunohemunolytic anemia उसमें क्या होता है कि आप एंटिजन के प्रती antibody बना देती है बोड शरीर में तो यह blood है इस एंटिजन के अगेंस्ट में आप जाती है तो जहां पर यह auto antibody होती है तो यह antibody बनने के प्रोजजर और हम इसी इसी antibody के साथ जो आप आर बीसी देखते हैं जो कि अब नॉर्मल होती है उसको हम देखते हैं कूंप्स टेस्ट में ठीक है और अब हमारा कोश्चन आता है कि च इसके अंदर है आइंट आवे तो जिए लेंगे, आपनों से चीड़ें आपन ब्लड से सीरम लेंगे, ब्लड में भी सीरम और सीरम से यह एंटिबोडी सेप्रीट करके ब्लॉड में डालेंगे, पूर्छ भी एक ऐनिमल है, उसके अंदर ही एंटिबोडी ही डालदी और फिर अनिमल के अंदर जैसे ये इंटीबोड टालेंगे, तो अनिमल का इम्मून रिस्पॉंस क्या है, इसको फॉरेंट पार्टिकल बारेगा और इसके अगेंस्ट में इंटीबोडी बना देगा, यदि के ब्लैक कलर से मैं रिप्रेजन्ट कर रहा हूं, तो अब इसको अपन इसक अब अमारा आता है कूंच रिजन का प्रिंसिपल क्या है, और कैसे क्या काम करता है, तो अपन कूंच रिजन का प्रिंसिपल देखते हैं, तो देखें, जो ये RBC है, नॉर्मली, और इनके अंटीजन के अगेस्ट में जो ये एंटीबोडी बन गई, जो कि आईजीजी और इसको अगर आपन सेंट्रिफ्यूज करेंगे तो ये अगलूटिनेट नी होगी, अगलूटिनेट मतलब ठकका बना देना इस तरह से, तो अपन क्या करता है, इसको कूंच रिजन के साथ मतलब करता है, ठीक है, मिक्स करता है, तो कूंच रिजन क्या करता है, जो आईजीज कर देता और bridge बना देता यह हो गई auto antibody यह हो गई combs reagent की antibody जैसे combs reagent डालेंगे इसके अंदर combs reagent के साथ मतलब बना के bridge बना देगा अब bridge बना देगा तो यह auglutinate हो जाएंगे तो इसलिए हम combs reagent का use लेता है ठीक है तो हम अब करने के लिए कोंब्स रिजन डालता है जो कि अनिमल से बनता है जो कि एपसी पोर्शन आईजी के ऊपर रियट करता है या फिर ना कॉंपलिमेंट के C3B और C3D कंपोनेंट पर रियट करके मदा रियट कर देता है और बिरिज बना देता है एंटी बोडी और अब करनेशन निए जिका अब आता है देखिए कोंब्स टेस्ट दो तरह होता है डायरेक्ट और एक इन डायरेक्ट कोँपन अटी-ग्लोबीन टेस्ट भी कहता है या तो डाईट-ग्लोबीन टेस्ट ऑलीट टेस्ट अपने इंकंप्रीट एंटीबॉडी जो कि आ झान के कुछ नहीं रायट अक्सका प्रोफियुजर कुछ नहीं आपन क्या करता है अर्बीची यह leo और 09 il यूब speech जो गी जिनके अफर यह एंटी बडी होगीुर के उसको फने इरत क्राब देता है अपने किसके साथ कॉंस deleted करेंगे तो इक ब्रीज बना देगी है तो दीक का निवे पर यह निप आप डी कॉंस ब्रीज बना देकिंगे जैसे डेट कराइंगी तो यह ब्रीज बना देखें Chang Harmon तो इसे को बोलते हैं तो देखिए प्रोईजर का है हम सैंपल लेंगे एडिटी ए ब्लड का ठीक है और फिर अपने ना आर बीसी को वाश कर दें कि अपने आर बीसी चीए नॉर्मल स्लाइम तीन ताइम और जो परवाल होगा उसको डिसकाट करके पांच परसन सस्पेंशन ब उसके प्रेट कोम टेस्ट बहुत ही इंपोर्टेंट है और अंकी बीच में क्या रतर है तो इंड्रेट कोम स्टेस्ट अर्मिट करता है यहां पर प्री नेडर्ल प्रीट्र माविधा अगए प्री नेडल फिमेल के अंदर देखता है अपन आर एच अन्टिवाटी ठीक है इसके लिए डिटर्ट करते हैं तो इसमें क्या होता है देखें में बता रहा हूँ यह सपूर कीजिए एक माँ है जो कि पैटने होने वाली है और इसको इसका है आरेच नेगेटिव मनलब इसका आरेच नेगेटिव है रिसस्टेक्टर नेगेटिव है और इसके पीट के तो मा के अंदर anti-rh antibody बन जाएगी ठीक है फिर और वो cross कर देगी placenta को second delivery में second delivery साम क्यों होगा ये cross कर देगी placenta को और और क्या होगा बच्चे को बच्चे के लिए harmful हो सकती है बच्चे को मार सकती है तो इस condition को अपन बचाने के लिए अपन पहले ही देख लेते हैं कि इसके अंदर आया है यह यह ना नहीं है बोडी हैक नहीं है तो उस देखने के प्रोज़र को यह अपन इन डायट कोंग स्टेस्ट में देखते हैं तो उसमें क्या करते हैं अपन आयगे पंगा है इसके नदर क्या करेंगे अपन चो मा का बलड लें इन मा का लेंगे मा क्या करेंगे यह यह नहीं को यह निर्च नगर कर देजensenya कोbasis चुज़रburg कर देगे जो कि इन अफ्वी अच़ हो सकے, जैसे ही अच्छ होकी फिर अपन क्या करेंगे जैसे अरबीस के अपने पाइच अच्छ होगी यह तो आपने डोनर से ली तीक है लोनर से लिए इसलिए मैंने बोला था यह है तो यहां पर यह थक्का बंजम जाएगा इसका प्रोईजर किस तरह से होता है तो आपन क्या करता है तीन तेस्ट्यूब लेता है ठीक है एक को टेस्ट दीजे एक पॉजिटिव कंट्रोल एक नेगेटिव कंट्रोल फिर इसके अंदर अपने क्या डाला दो ड्रॉप डाले अपने टेस्ट सीरम इसके अंदर टेस्ट सीरम डालेंगे दो ड्रॉप ठीक है इसके अंदर एक ड्रॉप डालेंगे एंटीडी सीरम और इ इनके अंदर जो एंटीबोडी है उससे ही एक्टे अचो सके ठीक है फिर आपन इंक्यूबिट कर देंगे एक गंटे तक फिर आपन वाश कर देंगे उनके अना सेल्स को तीन त्री ताइम मतलब थीन बार नॉर्मल सा लाइन में चाकि एक्सेस सीरम चला जाए और को एंटीब अगले तॉपिक अगले वीडियो में चालेंगे अगले टॉपिक के बारे माई